Hello students, how are you? आपका आज के hindi सेशन में स्वागत है। सबसे पहले आप अपनी एक रफ नोटबुक, पेंसिल और english litrature की बुक सुरभि hindi पाठमाला निकाल लीजिए और ध्यानपूर्वक इस सेशन को अटेंड करें।
सबसे पहले आप अपनी पुस्तक का पेज नंबर पंद्रह खोल लीजिए। आप लालची किसान की कहानी को पहले पढ़ चुके हैं ना? तो बच्चों एक बार फिर रिवाइज करते हैं। जैसे कि एक गांव में एक निर्धन व्यक्ति रहता था, किसान रहता था, तो वह दूसरों के खेतों में काम करके दो समय का भोजन जुटा पाता था। और उसकी कुटिया में एक दिन साधु आए थे ना, तो साधु के आदर सत्कार और भोजन करने के बाद साधु ने खुश होकर किसान को आशीर्वाद में सोने का अंडा देने वाली मुर्गी दी। जब मुर्गी रोज सोने के अंडे देने लगी तो जो व्यक्ति वो किसान था वो बहुत ही धनी आदमी बन गया। धनी आदमी बन जाने के बाद उसने गरीबों से घृणा करनी शुरू कर दी। अब उसके मन में लालच भी पैदा हो गया। धन आ जाने के कारण उसकी बुद्धि काम करना बंद कर दी। तो उसने लालच में आकर सोचा कि क्यों ना मैं मुर्गी को मारकर एक बार ही सारे अंडे उसके पेट में से निकाल लूँ। तो जब उसने मुर्गी की हत्या कर दी, उसको मार डाला, तब उसको उसके पेट में से कुछ भी नहीं मिला। अंत वह पछताने लगा। अंधा होकर लालच में उसने करामाती मुर्गी की हत्या कर दी। तो बच्चों, इस कहानी से हमें क्या शिक्षा मिलती है कि हमें कभी भी लालच नहीं करना चाहिए। तो चलिए आज हम इसकी बैक एक्सरसाइजेस करेंगे। आपने अपना पेज नंबर फिफ्टीन खोल लिया है ना? सबसे पहले हमें अभ्यास में मौखिक प्रश्न उत्तर है। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, मैं आपके लिए पढ़ देती हूँ, किसान की आर्थिक दशा कैसी थी? तो बच्चों बताओ उसके घर के हालात कैसे थे? आप अपनी कहानी में ढूंढिए और इसको लिखिए कि उसकी आर्थिक दशा यानी इकोनॉमिक कंडीशन कैसी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साधु ने किसान को सोने का अंडा देने वाली मुर्गी क्यों दी? तो बच्चों सोचो कि साधु ने ऐसा क्यों किया? जो किसान था उसने कैसा व्यवहार कर दिया था जो साधु ने उसको सोने का अंडा देने वाली मुर्गी दी? अपनी कहानी को पढ़िए और इसको लिखिए। नेक्स्ट है, किसान का स्वभाव पहले जैसा क्यों नहीं रहा? तो बच्चों जब वह अमीर बनने के बाद उसका बिहेव कैसा हो गया था, सोचिए और लिखिए। नेक्स्ट है, मुर्गी को मारकर किसान क्यों पछताया? जब मुर्गी मर गई थी तो उसको लाभ हुआ या हानि हुई? बताइए और यहाँ पर लिखिए।
यहाँ पर आपको सेकंड एक्सरसाइज दी गई है, शुद्ध उच्चारण कीजिए। तो बच्चों हमने इसको प्रोनाउंस करना सीखना है। चलिए फर्स्ट वर्ड है प के पैर में पदेन, तो हमने इसको पर नाम नहीं बोलना। इस पूरे वर्ड को हम इसको बोलेंगे प्र णक्वाम, प्रणाम। नेक्स्ट देखिए भ के पैर में बड़े ऊ की मात्रा है, तो हमने इसको लंबी साउंड में बोलना है, भूखा। नेक्स्ट है प्रसन्नता। अब देखिए इसको भी हमने प्रणाम की तरह जब प्र बोला था, यहाँ पे भी हम इसको प्र बोलेंगे, प्रसन्नता। न पे थोड़ा स्ट्रेस है क्योंकि यहाँ पे हाफ न भी है और पूरा न भी है, प्रसन्नता पूर्वक। नेक्स्ट है पत्तल। तो बच्चों प आधा त पूरा त ल, पत्तल। तो अगर यहाँ पे हाफ त ना होता तो हम बोलते पतल, तो हम इसको स्ट्रेस दे के बोलेंगे क्योंकि हाफ त है। नेक्स्ट है कृपया। क के पैर में री, क्री, पूरा प यकोआ, क्री पया। बच्चों हमने इसको कृपया नहीं बोलना क्योंकि यहाँ पे प पूरा है तो हम इसको पूरा ही बोलेंगे। नेक्स्ट है निस्वार्थ। बच्चों यहाँ पे जो डॉट है यह विसर्ग है, यहाँ पे आपको ह लिखा हुआ नज़र नहीं आ रहा, लेकिन यहाँ पर जो ये विसर्ग है यह ह की हल्की सी साउंड देते हैं, तो इसलिए हम इसको यहाँ पर लगाएंगे निस्वार्थ। नेक्स्ट है स्पर्श। तो बच्चों जो यहाँ पर स्पर्श पे र है वो हल्की सी साउंड दे रहा है, इसीलिए वो रेफ के तौर पर हमने श के ऊपर लगा दिया। नेक्स्ट है सदैव, रोज। बच्चों जो यहाँ पर ज है उसके पैर में बिंदी या जेड की साउंड दे रहा है, इसलिए हमने ज के पैर में बिंदी लगा दी। नेक्स्ट प्रस्थान। यहाँ पे भी प्र, जैसे हमने पहले पढ़ा था प्रसन्न के और प्रणाम पे, वैसे ही यहाँ पे भी हम प्रस्थान बोलेंगे। सन्यासी। अब देखिए आपको न की साउंड दो बार आई है, एक तो आपके नोज में आई है और उसके बाद में हल्की सी साउंड जो है हाफ न की आ रही थी, इसलिए हमने सन्यासी के ऊपर भी बिंदी लगाई है और हाफ न भी लगाया है। बच्चों अब हम लिखित क्वेश्चन करेंगे। ये मौखिक की अपेक्षा थोड़े बड़े होते हैं। चलो समझ के करते हैं इनको। पहला क्वेश्चन है, किसान ने साधु के साथ कैसा व्यवहार किया? तो बच्चों बताओ, ये तो आप अपनी कहानी में पढ़ चुके हैं। सोचिए और लिखिए कि साधु के साथ किसान ने कैसा व्यवहार किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसान ने साधु को भोजन में क्या क्या दिया? तो बताओ उसने क्या क्या खिलाया था साधु जी को? सोचो और यहाँ पर लिख दीजिए।
साधु ने प्रसन्न होकर किसान को क्या दिया? सोचो सोचो, जब उसने बहुत सारी सेवा की तो प्रसन्न यानी खुश होकर जो साधु थे उन्होंने क्या दिया था किसान को? यहाँ पर वाक्य पूरा बनाइए और अपना उत्तर लिख दीजिए। नेक्स्ट है, किसान गांव का सबसे धनी व्यक्ति कैसे बन गया? धनी का अर्थ है अमीर यानी रिच पर्सन। तो सोचो सोचो बच्चों कि साधु ने किसान को कुछ दिया था, याद आया? सोचो सोचो और यहाँ पर इसको लिख दीजिए। नेक्स्ट है, किसान ने अपनी करामाती मुर्गी की हत्या क्यों कर दी थी? हत्या मतलब मार देना, मर्डर कर देना। तो बच्चों बताओ क्यों किया था उसने? करामाती का मतलब होगा चमत्कारी मुर्गी, तो क्यों की थी उसने? लिख दीजिए यहाँ पर। नेक्स्ट है, इस कहानी से हमें क्या शिक्षा मिलती है? तो बच्चों आप जब कोई भी कहानी पढ़ते हो एंड में आपको उसका मॉरल मिलता है ना, तो इस कहानी से हमें शिक्षा यानी मॉरल क्या हमें सीखने को मिला वो आप यहाँ पर लिख दीजिए। अब आप अपना पेज नंबर 16 खोल लीजिए। इसकी सेकेंड एक्सरसाइज है, सही शब्द चुनकर वाक्य पूरे कीजिए। बच्चों यहाँ पर आपको उन्होंने ऑप्शंस दिए हुए हैं ना। पहले नंबर पे है सचमुच यानी रियली, प्रतिदिन डेली एवरीडे, निर्धन गरीब पुअर, आशीर्वाद ब्लेसिंग्स यानी वरदान। तो आपने इनको पढ़ना है और इन वाक्यों के अनुसार आपने इनको इनमें फिल कर देना है। चलिए पहला देखते हैं। किसी गांव में एक डैश किसान रहता था। तो बच्चों बताओ आपने कहानी में क्या पढ़ा था? किसी गांव में एक डैश किसान रहता था। किसान कैसा था, उसकी दशा कैसी थी? तो आपने यहाँ से ढूंढ कर यहाँ पर उसको लिख दोगे। इसी प्रकार मैं बाकी भी आपके लिए पढ़ देती हूँ वाक्य, आप खुद यहाँ से ढूंढेंगे और इनको यहाँ पर लिख देंगे। यह तुम्हें डैश सुबह एक सोने का अंडा देगी। साधु किसान को डैश देकर चला गया। मुर्गी ने डैश सोने का एक अंडा दिया। नेक्स्ट है, सही वाक्य के आगे स तथा गलत वाक्य के आगे ग लिखिए। यहाँ पर आपको कुछ वाक्य दिए हुए हैं ना, आपने ढूंढना है कि जो भी कथन यहाँ पे दिया हुआ है क्या वो हमारी कहानी के अनुसार बिल्कुल ठीक है, तो आपने उसके आगे स लिख देना है यहाँ पर बॉक्सेस में। अगर वो गलत है तो उसके आगे ग लिख देना है। तो बच्चों अगर आपको ये एक्सरसाइजेज फिल करने में कोई दिक्कत आ रही है तो आप अच्छे से दो बार फिर इस कहानी को पढ़िए और अच्छे से इनके आंसर फिल कीजिए। चलिए इनके कथन पढ़ते हैं। किसान ने साधु को आदर सत्कार के साथ भोजन कराया। सोचिए, आदर सत्कार के साथ करवाया था। अगर आपका आंसर सही है तो आप यहाँ पर स लिख दीजिए, अगर गलत है तो यहाँ पर ग लिख दीजिए। नेक्स्ट है, साधु ने किसान को एक सोने की कुल्हाड़ी दी।
बच्चों, सोचिए कि साधु ने किसान को कुल्हाड़ी दी थी। आपको तो मेरे साउंड से ही पता चल जाना चाहिए बच्चों। तो आप अपना उत्तर यहाँ पर लिख दीजिए। नेक्स्ट है, मुर्गी रोज एक सोने का अंडा देती थी। सोचिए, क्या यह कथन सही है? अगर सही है तो यहाँ पर स लिख दीजिए, अगर गलत है तो यहाँ पर ग लिख दीजिए। नेक्स्ट है, किसान ने झोंपड़ी के स्थान पर एक सुंदर मकान बनवा लिया। तो आप अपनी कहानी को पढ़िए अच्छे से और इन सब एक्सरसाइजेस को फिल कर दीजिए। हमारी नेक्स्ट एक्सरसाइज है, सही उत्तर पर सही का निशान लगाइए। बच्चों, यहाँ पर आपको एक क्वेश्चन दिया हुआ है और उसके चार ऑप्शन दिए हुए हैं, तो आपने इनको सॉल्व करना है पढ़ के। मैं आपको एक बता देती हूँ, बाकी आप सब खुद करोगे। जैसे पहले नंबर पर है, किसान ने साधु को भोजन में दिया, यानी डैश। क्या दिया था बच्चों, बताओ? दूध व रोटी, हलवा व पूरी, चटनी व रोटी या खीर व रोटी? मैं तो नहीं बताऊंगी। बताइए बताइए, इन चारों ऑप्शंस में से कौन सा सही है? जो भी आपके अनुसार ठीक है, आपने उसके आगे टिक लगा देनी है और उसको जिगजैग फॉर्म में अंडरलाइन कर लेना है। नेक्स्ट है, धनी होकर किसान बन गया। तो बच्चों बताइए, क्या बन गया था वो? ईमानदार, झूठा, ईमानदार यानी ऑनेस्ट, झूठा लायर, लालची यानी ग्रीडी, आलसी यानी लेजी। तो आप अपनी कहानी को पढ़िए और इसमें से सही ऑप्शन को चुनकर लिख दीजिए। किसान को मुर्गी के पेट में मिले। जब किसान ने मुर्गी को मार दिया तो उसको उसके पेट में क्या मिला था? ऑप्शंस रीड करिए। पांच अंडे, दस अंडे, सात अंडे, कुछ भी नहीं। तो बताइए क्या आंसर है इसका, उसको फिल कर दीजिए। किसान ने हत्या कर दी, हत्या यानी मार दिया। तो किसको मार दिया था, किसकी हत्या की थी? पढ़िए। करामाती मुर्गी की, अपनी पत्नी की, लाल मुर्गे की या इनमें से कोई नहीं। तो जो आंसर सही है उसके आगे टिक कर लीजिए और जिगजैग फॉर्म में अंडरलाइन कर लीजिए। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, लालच का परिणाम सदैव होता है। तो बच्चों बताओ, जब हम कोई लालच करते हैं तो उसका रिजल्ट क्या निकलता है? बुरा, लाभकारी, अच्छा या इनमें से कोई नहीं। तो जो भी आपका आंसर है आप उसको इसमें फिल कर दीजिए। अब आप अपना पेज नंबर सेवनटीन खोल लीजिए। आपकी फिफ्थ एक्सरसाइज है, जो कथन किसने कहा है उसके चित्र से रेखा खींच कर मिलाइए। तो बच्चों, जैसे कि आपको यहाँ पर दो पिक्चर नज़र आ रही हैं, इनकी वेशभूषा देखकर ही आपको पता चल गया होगा कि यह किन की तस्वीरें हैं। तो यहाँ पर आपको फाइव सेंटेंसेस दिए हुए हैं, आपने इन सेंटेंसेस को पढ़ना है और देखना है कि यह वाक्य किसने कहा है और जिसने यह वाक्य कहा है उसके चित्र के आगे आपने रेखा खींच देनी है, यानी लाइन ड्रॉ कर देनी है। तो चलिए पहला वाक्य पढ़ते हैं। जैसी तुम्हारी इच्छा बालक, तुम्हारा भला हो। तो बच्चों बताओ ये वाक्य किसने कहा होगा? जिसने भी ये कहा है, मेरी आवाज़ सुन के आपको पता चल गया होगा। तो आपने इसको सुनकर लाइन ड्रॉ यानी पिक्चर के साथ उसको मैच कर देना है। नेक्स्ट है, महाराज मुझ गरीब की कुटिया में यही रूखा सूखा है। तो बताइए यह वाक्य किसने कहा था? उसके पिक्चर के आगे लाइन ड्रॉ कर दीजिए। नेक्स्ट है, महाराज मुझ गरीब की कुटिया में पधारिए। तो बताइए ये वाक्य किसने कहा था? उसकी पिक्चर के आगे भी लाइन ड्रॉ कर दीजिए। अच्छा बालक, अब हम यहाँ से प्रस्थान करेंगे। तो बताइए यह किसने कहा था? जी हाँ, उसके पिक्चर के आगे लाइन ड्रॉ कर दीजिए। क्यों ना मैं कल सुबह मुर्गी का पेट फाड़कर एक बार में ही सारे अंडे निकाल लूं। तो इस प्रकार आपने यहाँ से वाक्य पढ़ते जाने हैं और पिक्चर्स के आगे इनको एक दूसरे के साथ मैच करते जाना है। नेक्स्ट एक्सरसाइज है, पहले क्या बाद में क्या, वन टू थ्री लिख कर बताइए। बच्चों यहाँ पर आपको तस्वीरें नज़र आ रही हैं। पहले तस्वीर देखिए, यहाँ पर मुर्गी ने सोने का अंडा दिया है। तो क्या कहानी ऐसे थी, सबसे पहले मुर्गी ने सोने का अंडा दिया था? नहीं ना, आप इन चित्रों के अनुसार डिसाइड करेंगे कि कौन सा चित्र पहले आएगा और कौन सा बाद में, और इसको फिल करेंगे। अब आप पेज नंबर एटीन खोल लीजिए। पहली एक्सरसाइज है, निम्नलिखित शब्द समूहों के लिए एक एक शब्द लिखिए। यह एक्सरसाइज सबसे इजी होती है बच्चों, क्योंकि इनके जो आंसर होते हैं इनके क्वेश्चन के अंदर ही छिपे होते हैं। तो चलिए पहला वाक्य देखते हैं, जो बहुत लोभ करता हो। तो बच्चों जैसे कि इसका आंसर क्या होगा, मैंने उसको अंडरलाइन भी किया हुआ है, लोभ यानी कि लोभी। तो ऐसे ही आपने इन वाक्यों के भी उत्तर निकाल के यहाँ पर लिखने हैं अपने मम्मा पापा की हेल्प से। नेक्स्ट है, ईश्वर पर विश्वास करने वाला, जिसे करना कठिन हो, जिसे करना आसान हो, ईश्वर पर विश्वास नहीं करने वाला। नेक्स्ट एक्सरसाइज देखिए, दिए गए शब्दों के स्त्रीलिंग यानी शी रूप चुनकर लिखिए। यहाँ पर आपको सारे फीमेल्स यानी स्त्रीलिंग रूप दिए गए हैं। जैसे मैं पढ़ देती हूँ, पहले नंबर पर है पुत्री, भतीजी, हिरनी, सेविका, सेविका मतलब मेड सर्वेंट, शेरनी, नाइन, नाइन कौन होती है बच्चों? She barber. नेक्स्ट है गाय यानी काओ, युवती।
यहाँ पर आपको हिरन, नाई, भतीजा, युवक, सेवक, बैल, पुत्र और शेर, ये जो हैं सारे पुरुष जाति के नाम बताए गए हैं। तो आपने क्या करना है, स्त्रीलिंग शब्दों को चुनकर जब आप इनको पढ़ोगे आपको अपने आप ही पता चल जाएगा कि यहाँ पर आपने क्या उत्तर भरना है। अगर नहीं समझ आएगा तो अपने पेरेंट्स की हेल्प ले लेना। नेक्स्ट एक्सरसाइज है, निम्नलिखित वाक्यों में सर्वनाम शब्दों को छांट कर लिखिए। तो बच्चों ये तो आपने अपने थर्ड स्टैंडर्ड में भी पढ़ा था, याद आया? संज्ञा के स्थान पर जो शब्द प्रयोग किए जाते हैं उनको हम सर्वनाम कहते हैं। जैसे आपका अपना एक नाम है, तो बच्चों जो आपका है वो क्या है, वो सर्वनाम है। मेरा भी एक नाम है, तो मेरा इसमें शब्द जो है वह क्या है, सर्वनाम है। इसी प्रकार मैं, तुम्हें, आपका, यह, तुम्हें, हमें, ये सारे शब्द क्या होते हैं, सर्वनाम शब्द होते हैं। तो मैं आपको पहला वाक्य सॉल्व करके बता देती हूँ, बाकी आप खुद करेंगे। जैसे पहला है, उसका नाम हीरा था। तो बच्चों इस वाक्य में जो उसका शब्द है यह सर्वनाम है, तो आपने इसको अंडरलाइन कर देना है और यहाँ पर लिख देना है। नेक्स्ट है, तुम्हारा भला हो, यह तुम्हें सोने का अंडा देगी, हमें अभी बहुत दूर जाना है। तो बच्चों इस प्रकार हमारा आज का ये सेशन यही समाप्त हुआ। आशा करती हूँ आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। आप अपने पेरेंट्स की सहायता से इन एक्सरसाइजेस को फिल करोगे। अगर आपको कोई दिक्कत आ रही है आप दो बार इस कहानी को फिर रिवाइज करेंगे। तो हम अब अगले सेशन में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए गुड बाय।